Welcome students. Students आज हम प्रोकैरियोटिक एल्गीज़ के जो सेलुलर स्ट्रक्चर है उनके बारे में अध्ययन करेंगे। चूँकि लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि जो एल्गी हैं उनमें प्रोकैरियोटिक प्रकार के और यूकैरियोटिक दोनों ही प्रकार के एल्गीज पाए जाते हैं। तो उनका जेनेरिक अध्ययन करने से पहले हम ये चाहेंगे कि प्रोकैरियोटिक एल्गी की जो बेसिक, हर एक ऑर्गेनिज्म की बेसिक यूनिट जो होती है उसे हम सेल कहते हैं या कोशिका कहते हैं। वह एक इकाई है, चाहे वो कैसा भी जीव हो, बड़े से बड़ा जीव हो या छोटे से छोटा जीव हो, बड़े से बड़े प्लांट हो या ह्यूमंस हो, तो बेसिक यूनिट is cell. तो हम देख पहले देखेंगे कि वो सेल किस प्रकार का होता है। प्रोकैरियोटिक जो जीव है, ऑर्गेनिज्म है, उसका सेल और यूकैरियोटिक जो ऑर्गेनिज्म है उसके सेल की मुख्य करैक्टरिस्टिक्स क्या होती है और उनमें मुख्य अंतर क्या पाया जाता है। तो जैसा कि इस चित्र के अंदर, इस स्लाइड में आप देख पा रहे हैं कि ये एक अल्ट्रा स्ट्रक्चर दिया गया है साइनोफाइशियन सेल का। साइनोफाइशियन सेल मतलब साइनोफाइसी एक फैमिली है शैवालों की, जिसके अंदर सारे के सारे प्रोकैरियोटिक शैवालों को रखा गया है। तो हम इसका, अगर आप सेलुलर स्ट्रक्चर देख पा रहे, देख रहे हैं इसके अंदर, तो आप देखेंगे कि जो सबसे बाहर इसमें सेलुलर स्ट्रक्चर में आप देखेंगे तो ये dot dot dotted dotted structure जो है ये जेली कोट है। ये उस कोशिका के बाहर एक जेल लाइक स्ट्रक्चर का आवरण पाया जाता है। फिर आप देखेंगे उसके भीतर की ओर, जेली कोट के भीतर की ओर सेल वॉल मिलेगी। ये, ये जो स्ट्रक्चर्स हैं, जो ब्लू डॉट से मैं बता रहा हूँ, ये कोशिका भित्ति है, सेल वॉल। हालांकि ये जो सेल वॉल है ये पेप्टाइडोग्लाइकेन लेयर की पाई जाएगी। फिर उसके भीतर, सेल वॉल के भीतर जो चीज़ पाई जाएगी उसको हम कहेंगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो सेल वॉल के जस्ट अंदर की ओर ये जो ग्रीन डॉट मैंने के माध्यम से दिखा रहा हूँ, ये है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। प्लाज्मा मेम्ब्रेन हर एक यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है उसका अपना एक विशिष्ट कार्य होता है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो सेलेक्टिवली परमिएबल होती है, जबकि सेल वॉल जो है वो फुली परमिएबल होती है। ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का दायित्व है कि वो आंतरिक वातावरण जो है कोशिका का उसको मेंटेन करे, क्योंकि कोशिका के अंदर का जो आंतरिक वातावरण है वो बहुत ही आ, इंपॉर्टेंट है उस कोशिका के कार्य के लिए, फंक्शन के लिए। अगर उसमें थोड़ा सा भी बदलाव होता है तो उसका विपरीत प्रभाव कोशिका की ग्रोथ पर, कोशिका के कार्यों पर, उसकी वृद्धि पर होता है। और इसी का कार्य है कि वो बाह्य एनवायरनमेंट से उसको भिन्न रखता है। बाह्य एनवायरनमेंट मत का मतलब ये होगा जैसे आयनिक कंसंट्रेशन है, अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर कितनी आयनिक कंसंट्रेशन होनी चाहिए यार, नेगेटिव आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी या पॉजिटिव आयन कंसंट्रेशन ज़्यादा होगी, बाहर क्या रहती है। वैसे नॉर्मल स्टेट के अंदर या जिसको हम रेस्टिंग स्टेट कहते हैं, रेस्टिंग स्टेट में नेगेटिवली चार्ज कंडीशन ज़्यादा रहती है और पॉजिटिवली चार्ज जो है मेम्ब्रेन के बाहर की ओर अधिक रहता है। और इस कोशिका के अंदर जो और बाहर बाह्य जो वातावरण है उसमें आदान प्रदान भी होता है, जिसको हम कहते हैं ट्रांसपोर्ट। कई सारे सब्सटेंस जो है मेम्ब्रेन जो है वो अपटेक करती है बाहर से और कई सारे सब्सटेंस को बाहर भेजती है, जिसको मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट कहते हैं। तो ये इसका प्रमुख दायित्व होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का कि वो मेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट को भी रेगुलेट करे। It regulates the internal environment of the cell as well. जबकि सेल वॉल का यहाँ पे जो मुख्य कार्य है वो इसको एक शेप प्रोवाइड करना, कि it provides a specific shape to the cell. फिर हम उसके भीतर की ओर बात बात करें तो सेल वॉल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर जो है उसको हम कहेंगे, जो ब्लू कलर्स के अंदर वापस दिखा रहा हूँ, ये सब क्या है, साइटोप्लाज्म है। अभी साइटोप्लाज्म जो है, साइटो साइटोप्लाज्म के अंदर दूसरी कई सारे सेल के अंदर पाए जाने विभिन्न प्रकार के स्ट्रक्चर्स यहाँ पाए जाएंगे। न्यूक्लिक एसिड्स पाए जाते हैं, प्रोटीन्स पाए जाते हैं और दूसरे इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स यहाँ पर पाए जाते हैं। फिर हम देखेंगे कि जो साइटोप्लाज्म है it is mostly liquid in nature, means water content इसमें ज़्यादा होता है। अब, अब इस साइटोप्लाज्म में, अब इस साइटोप्लाज्म में जो आप देख रहे हैं कि ये जो स्ट्रक्चर है ये सर्कुलर क्रोमोसोम्स, तो यहाँ पर क्रोमोसोम पाए जाते हैं। क्रोमोसोम मतलब न्यूक्लिक एसिड। क्रोमोसोम का वैसे मतलब है न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन से मिलकर के जो बना स्ट्रक्चर है उसे हम कहते हैं क्रोमोसोम। और ये एक जेनेटिक मटेरियल है उस सेल का। कोशिका के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल, आनुवंशिक तत्व है, जो आनुवंशिक पदार्थ है, उसको हम डीएनए कहते हैं, डीऑक्सीरिबोन्यूक्लिक एसिड। यही इस सेल को गवर्न करता है ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन के माध्यम से। और साथ में जो जो ट्रेट्स हैं जो लक्षण है वो लक्षण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, मतलब जब ये कोशिका विभाजित होकर के दो पुत्री कोशिकाएँ बनाएगी तो मतलब दो नई कोशिका उत्पन्न हुई तो वो एक नई पीढ़ी हुई। तो उन दो नई कोशिकाओं के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है वो इन्हीं यही इस ट्रांसफ़र होता है, इसका रेप्लिकेशन होगा, फिर दोनों में बराबर बराबर ट्रांसफ़र होता है। बट इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पर है कि यहाँ लिखा गया है सर्कुलर क्रोमोसोम। सर्कुलर क्रोमोसोम को एक्चुअली देखा जाए तो यहाँ पर कहा जाता है C C C D N A, covalently closed circular D N A. तो ये एक विशिष्ट लक्षण है प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं का कि उनमें C C C D N A पाया जाता है। C C C D N A characteristic feature of prokaryotic cell. इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर ये थाइलाकोइड्स हैं। थाइलाकोइड मेम्ब्रेन्स जो होती हैं, इनकी मेम्ब्रेन के अंदर क्या होते हैं, पिगमेंट्स होते हैं। उन पिगमेंट्स का कार्य होता है प्रकाश संश्लेषण। इसके अलावा कई सारे आप देखेंगे प्रोटीन क्रिस्टल पाए जाएंगे, कई सारे पॉलीसैकेराइड रिजर्व्स हैं, फूड रिजर्व्स हैं, ऑयल ड्रॉपलेट्स हैं, गैस वैक्यूल्स हैं। तो विभिन्न प्रकार की स्ट्रक्चर्स यहाँ पाए जाते हैं। यहाँ पर राइबोसोम्स भी पाए जाते हैं, इनमें इनमें राइबोसोम्स भी पाए जाते हैं। पर ये राइबोसोम्स जो है वह सेवेंटी एस प्रकार के होते हैं। जो इनमें जो राइबोसोम्स पाए जाएंगे वो सेवेंटी एस टाइप के होते हैं। ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है प्रोकैरियोटिक शैवालों का। तो आप देख सकते हैं साइनोबैक्टीरिया जो है जिनमें प्रोकैरियोटिक सेल्स पाए जाते हैं, प्रोकैरियोटिक नेचर के होते हैं, उनका सेलुलर स्ट्रक्चर का डायग्राम हमने अभी अध्ययन किया है। वे सारे के सारे फोटोऑटोट्रॉप्स हैं। फोटोऑटोट्रॉप्स का मतलब वे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं प्रकाश के माध्यम से और इनऑर्गेनिक कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करते हैं, सी ओ टू को यूज़ करके C six H twelve O six बनाते हैं। इन सब ऐसे समस्त जीव जो इस प्रकार से अपना न्यूट्रिशन प्राप्त करते हैं तो उनको हम फोटोऑटोट्रॉप्स कहते हैं। On the basis of their size, cell structure, presence of murein, 70S ribosome and other feature, the cyanobacteria are prokaryotic. जैसा कि मैंने बताया, चूँकि उनके अंदर उनका सेल स्ट्रक्चर इस प्रकार का है कि कोई भी मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनल्स में नहीं पाए जा रहे हैं। उनकी कोशिका भित्ति जो है म्यूरिन की बनी होती है, म्यू पॉलिस जो है म्यूकोपॉलीसैकेराइड की बनी होती है, उनमें सेवेंटी एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं तो और C C C D N A पाया जाता है। तो इस आधार पर हम जो भी साइनोबैक्टीरिया हैं दे ऑल are prokaryotes. ये मुख्यतः यूनिसेलर होते हैं, एक कोशिकाएँ भी हो सकते हैं, कॉलोनियल भी हो सकती है। कॉलोनियल का मतलब अलग अलग कोशिका मिल करके एक ग्रुप में रह रहे हैं तो उनको अपन कॉलोनी कहते हैं। फिलामेंट्स भी हो सकते हैं। फिलामेंट्स का मतलब एक कोशिका के ऊपर एक दूसरी कोशिका, दूसरी कोशिका के ऊपर तो तंतुमय संरचना, मतलब अगर कोशिका का विभाजन का तल सब में एक समान है तो वो एक फिलामेंट डेवलप होगा। Generally they are gram negative bacteria, चूँकि ये साइनोबैक्टीरियाज है तो इनके अंदर पॉलीसैकेराइड्स, म्यूकोपॉलीसैकेराइड होती है और ग्राम टेस्ट के हिसाब से ये ग्राम नेगेटिव बैक्टीरियाज हैं। They use water as a hydrogen donor and perform oxic photosynthesis. तो ये ऑक्सिक फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करते हैं, मीन्स फोटोसिंथेसिस की अभिक्रिया जब होती है तो C O two plus H two O give rise to C six H twelve O six plus oxygen. तो ऑक्सीजन रिलीज कर रहे हैं, it means hydrogen donor के रूप में वो वाटर को यूज़ कर रहे हैं, इसलिए जब वाटर यूज़ होगा तो हम उसको कहेंगे ऑक्सिक फोटोसिंथेसिस। अगर कोई हाइड्रोजन डोनर दूसरा हो, जैसे मान लिया C O two plus H two S hydrogen sulphide है और give rise to C six H twelve O six plus, तो वहाँ पे सल्फर रिलीज होगा तो उसको हम एन ऑक्सिक फोटोसिंथेसिस कहेंगे। तो कई सारे ऐसे सल्फर बैक्टीरियाज हैं जो एन ऑक्सिक फोटोसिंथेसिस करते हैं। ये आप देख सकते हैं कंपैरिजन दिया गया है gram negative bacterial cell wall का और gram positive bacterial cell wall का। तो इसमें आप देख सकते हैं कि जो पेप्टाइडोग्लाइकेन लेयर जो है gram negative bacterial cell wall की जो है वह उसका पेप्टाइडो पेप्टाइडोग्लाइकेन कंटेंट कम है बजाय इस ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल का। जो पेप्टाइडोग्लाइकेन लेयर जो है वो एक्चुअली बेसिकली दो प्रकार के मोनोसैकेराइड्स है जो कि मॉडिफाइड मोनोसैकेराइड है, एन एसिटिल ग्लूकोजामीन और एन एसिटिल म्यूरामिक एसिड से मिलकर बनी होती है। इन इस मेम्ब्रेन के अगर आप सेल वॉल को देखेंगे तो आउटर लिपिड मेम्ब्रेन होगी और आ, अंदर की तरफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी और लिपिड मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में ये पेप्टाइडोग्लाइकेन लेयर होगी। तो पेप्टाइडोग्लाइकेन कंटेंट ज़्यादा है ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के अंदर, इसलिए ये ग्राम स्टेनिंग में डिफरेंट रिजल्ट शो करते हैं। ये आप देख सकते हैं एक पेप्टाइडोग्लाइकेन लेयर का जो एग्जांपल है किस तरीके से होती है। आप ये जो हेक्सागोनल स्ट्रक्चर्स हैं they are actually mucopolysaccharides, sorry they are actually monosaccharide, modified monosaccharide. तो ये जो मोनो मोनोसैकेराइड दो अलग प्रकार के हैं, जैसे देख रहे हैं कि एक ये तो है एन-एसिटिल म्यूरामिक एसिड, जबकि दूसरा जो है वो एन-एसिटिल ग्लूकोजामीन। तो ये एक्चुअली शुगर है, हेक्सो शुगर है ना। ये आपस में एक हेक्स, जैसे मान लीजिए एक हेक्सो शुगर है, ये दूसरी हेक्सो शुगर है, इनके मध्य जो बॉन्ड है वो ये बॉन्ड जो है ये beta one four glycosidic bond होता है।
तो ये तो हो गई पूरी पूरी, ये जो स्ट्रक्चर है ये पूरा पूरा हो गया आपका पॉलीसेकेराइड का, क्योंकि एक मोनोसेकेराइड आपस में दूसरे मोनोसेकेराइड से मिलकर पॉलीसेकेराइड का निर्माण करते हैं। पर ऐसे ये जो अलग अलग पॉलीसेकेराइड्स जो चल रही हैं, जिनको हेटेरोपॉलीसेकेराइड कहेंगे, क्योंकि इनमें दो अलग अलग प्रकार के मोनोसेकेराइड्स हैं, आपस में ये पेप्टाइड क्रॉस लिंक से जुड़े होते हैं। ये है टेट्रापेप्टाइड क्रॉस लिंक। टेट्रापेप्टाइड का मतलब यह अमीनो एसिड है कि चार अमीनो एसिड तीन पेप्टाइड बॉन्ड से जुड़े हुए हैं, और साथ में इनके अंदर पेंटाग्लाइसिन ब्रिज भी होता है। ये पेंटाग्लाइसिन ब्रिज आप देख सकते हैं। तो कुल मिला के एक तो पॉलीसेकेराइड और पेप्टाइड मिल करके ये स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो इसलिए इसको हम म्यूको पॉलीसेकेराइड भी कहते हैं। फिर आप देखेंगे तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है कि भाई सेल वॉल के भीतर की ओर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन में क्या होता है, फॉस्फोलिपिड बायलेयर होती है। आप ये फॉस्फोलिपिड बायलेयर देखेंगे, आ, इसके अंदर पोलर हेड ग्रुप जो है वो बाहर की ओर होता है। ये आप देखेंगे ये तो पोलर हेड ग्रुप हो गया, और ये आप देखेंगे ये नॉन पोलर रीजन हो गया। तो जैसे पोलर हेड ग्रुप जो है वो एक तो बाहर की ओर एक यहाँ पर है, और एक पोलर जो हाइड्रो हेड ग्रुप है वो अंदर की ओर होगा, ठीक है। और जो नॉन पोलर रीजन है वो भीतर की ओर होता है। तो मान लिया कि ये जो रीजन है ये साइटोप्लाज्म की तरफ है, और ये जो रीजन है ये सेल वॉल की तरफ है, और इनके अंदर बीच बीच में कई सारे ये प्रोटीन्स एम्बेडेड है। आप ये देख चित्र में देख रहे हैं तो these are proteins. ये जो जो प्रोटीन्स जो मेम्ब्रेन को दोनों तरफ स्पेंड कर रहे हैं उनको हम कह रहे हैं ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन्स। जैसे ये ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है, और जो कि एक ही साइड में है उसको एक्सट्रिंसिक प्रोटीन भी हम कहते हैं। तो कुल मिलाकर मेम्ब्रेन जो है वो एक फॉस्फोलिपिड और प्रोटीन और साथ में कुछ जगह पर कार्बोहाइड्रेट्स भी होते हैं। तो मुख्य घटक इसके एक तो लिपिड हो गया, प्रोटीन्स हो गया और कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। ये सेलेक्टिवली परमेबल होती है। इसके अलावा जो मैंने बताया था कि Prokaryotic सेल के अंदर जो डीएनए होता है वो जो डीएनए होता है सी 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 डीएनए होता है, sir covalently close circular DNA होता है। तो आप ये देखेंगे ये सर्कुलर डीएनए है, ये पूरा सर्कुलर, ये जैसे ये डी डीएनए का स्ट्रक्चर है, Watson and Crick model, double helical structure. DNA की ये एक स्ट्रैंड है, ये दूसरी, ये एक स्ट्रैंड डीएनए की, ये दूसरी स्ट्रैंड डीएनए की, और ये जो है इस तरीके से गोल होती है, जुड़ी हुई होती है। इसके दोनों एंड्स जो है, जैसे ये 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 सिरा, ये सिरा, ये सिरा और ये सिरा आपस में जुड़ा हुआ रहता है, तो इससे ये सी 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 डीएनए बन जाता है। तो प्रोकैरियोटिक की विशेषता है कि उनके अंदर कोवेलेंटली क्लोज सर्कुलर डीएनए पाया जाता है।
फिर साइनोबैक्टीरिया के अंदर आप देखेंगे कि ये साइनोबैक्टीरिया है, ये स्ट्रक्चर आप साइनोबैक्टीरिया को यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट से कंपेयर किया जा रहा है। क्योंकि जब यूकैरियोटिक स्ट्रक्चर्स के अंदर हम क्लोरोप्लास्ट देखेंगे तो यूकैरियोट्स के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट है एक्चुअली वो साइनोबैक्टीरिया ही है। एंडोसिम्बायोटिक थ्योरी जो कहती है कि जो क्लोरोप्लास्ट का जो ओरिजिन है वो साइनोबैक्टीरिया से ही हुआ कि यूकैरियोटिक सेल ने, क्योंकि साइनोबैक्टीरिया के पास फोटोसिंथेसिस करने की काबिलियत है, उनके पास पिगमेंट्स है थाइलाकोइड मेम्ब्रेन के अंदर, और तो जो उस समय की जो यूकैरियोटिक सेल्स रही होगी, हाइड्रो जो ट्रॉपिक यूकैरियोटिक सेल्स रही होगी, उन्होंने साइनोबैक्टीरिया को एंगल्फ कर लिया होगा, तो साइनोबैक्टीरिया उनको भोजन बना कर दे रहा है और उनको अलग से भोजन प्राप्त करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि वो फोटोसिंथेसिस करते थे। तो धीरे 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 और वो उनको सुरक्षा के साथ साथ रॉ मटेरियल दे रहा, तो ये जो रिलेशन दोनों के बीच में फ़ायदेमंद साबित हुआ एंडोसिम्बायोसिस, तो वो अल्टीमेटली धीरे धीरे परमानेंट हो गया। और आज जो यूकैरियोट्स जो, जो यूकैरियोटिक कोशिका है जो जिनमें प्रकाश संश्लेषण हो रहा है, उनमें जो क्लोरोप्लास्ट है वो वास्तविकता में साइनोबैक्टीरिया टाइप के जो जीव है उनसे ही इवॉल्व हुआ है। इनमें राइबोसोम सेवेंटी एस प्रकार के होते हैं। अब राइबोसोम के अंदर दो सबयूनिट होती है, एक लार्ज और एक smaller subunit. Larger subunit fifty S subunit होती है और smaller subunit thirty S subunit होती है। दोनों मिलकर के सेवेंटी एस राइबोसोम बनाते हैं। इस चित्र में दे रखा है राइबोसोम जो है वो आर आर एन ए और प्रोटीन दोनों से मिलकर बने होते हैं। या डिटेल स्ट्रक्चर दे रखा है कि twenty three S R R N A. इसमें प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक यूकैरियोटिक का दोनों कंपेयर कंपेरेटिव एनालिसिस किया है कि प्रोकैरियोट्स में सेवेंटी एस राइबोसोम्स होते हैं और यूकैरियोट्स में एटी एस राइबोसोम्स होते हैं। तो स्टूडेंट्स आज हम आ, हमने प्रोकैरियोटिक सेल का स्ट्रक्चर पढ़ा है। आ, अगली क्लास में हम यूकैरियोटिक सेल का स्ट्रक्चर का अध्ययन करेंगे।